श्रावन के महिने की पंचमी कौन सी थी थी पंचमी चाहे वो शुकल पक्षी की हो चाहे वो कृष्ण पक्षी की श्रावन महिने की पंचमी के दिन शंकर भगवान पर जिस जिस परिवार के वेक्षी का कामड जल कामड जल हमने बताया है आपको जरूर नहीं एक गंडा बान करकर दो कावड़ के जल के लोते लेकर जाओ आप अपने हाथ में भी दो पात लेकर जा सकते हैं पंचमी की दिन हाथ में दो लोते जल के दो कलश जल के जब हम शंकर भगवान को चड़ाते हैं तो उपर जो कमंडल होता है शिवजी के उपर जल धारी होती है जिसमें जया अपिशहरा शामली बारी दो तली और देव शंकर भगवान की पाँच बेटियां जिसमें अर्फित करते हैं हमारे पीडी में तरिवार में अगर पोई अधो कती में मर गया होता है कुमारी अवस्था में चले गया होता है अगर he icon के बहृरत कर भी तो श्रामन महिन के दोनों पंचमी पर पर परिवार का अगर कोई एक व्यक्ती आफिती जल ज nom संसर्ष होता है प्रेत योनी में सर्प की जोनी से मुक्त हो जाता मारा जा एक लोटा जल्स समर्फित करदो उसका कारण क्या है कि हमारे परिवार में, हमारे खुटुम्ब में कोई साथ पीडी के अंतर गत्री अगर कोई जीव तड़ा राता है, फड़ा रुआ होता है उसकी मुक्ती नहीं होती है तब पंचमी का चड़ा हुआ जल उस जीव को प्राप्त हो जाता है और वो जीव तर जाता है, उसका फिर जनम नहीं होता वो तर इसको मुक्त पता का ये मुद ये मुद चाहे नाक पंचमी हो चाहे श्रावन महिने की शुकल पक्ष की चाहे कृष्ण पक्ष की पंचमी हो और समझ लो अच्छे से स्रावन महिने की पंचमी के दिन देव अजुद्य महादेव पर चड़ाई गई शमी पत्र को आस्तिक मुनी का नाम लेकर शमी पत्र को बापिस इठाकर उसको अपने दर्वाजे की चोखट पर कहीं पर भी या द्वार पर कहीं पर भी एक और रख देने पर घर के अंदर बगीचे के अंदर सर्प प्रविश नहीं करता जान रखिये हैं सरप प्रवेश नहीं करें शमीं पत्र को आस्तिक मुनी का स्मर्ण करने हैं कौन से मुनी है आस्तिक प्रविश नहीं शामलीवारी दव तली और देव ये पाचो कन्याओं का भाव प्रगट हो जाता है और वो कन्याओं हमारे घर के द्वार की रक्षा करती है। तुमारे घर की बेहन बेटी क्या करती है। तुम्हारे घर की बेहन बैटियां क्या करती हैं, घर में बेहन बेटियां आती हैं तो बददुआ देकर नहीं जाती हैं, घर में कन्याय रहती हैं बदद्दुआइ नहीं देती हैं, घर की बैटियां जब दरवाज़ Jackie can't and start with मे Schools in my house to적으로 जीवन की सारी दोलत, जीवन का सारा सुख अपने माईके में दे दिया है, वो बेटिया है, तो जया, विशहरा, सामली बारी, दौतली, देव, ये उस घर में निवास करती हैं, जिससे ये घर में हम रख़ा करती हैं।